लंच।
पेपा और जॉर्ज दादी और दादा पिग के घर लंच पर आए हैं।
<laughs> दादी पिग, दादी एग। <laughs>
हेलो मेरे प्यारे बच्चों, खाने के लिए बगीचे से कुछ सब्जियां लाना चाहोगे?
जी दादी। <laughs> दादा पिग, दादा
हेलो Peppa, George,
ये है दादा पिग का सब्जियों का बगीचा। ये सारी सब्जियां उन्होंने खुद उगाई हैं।
ये क्या है?
डायनासोर।
एक डायनासोर। <laughs> चलो बच्चों, खाने के लिए कुछ सब्जियां चुनते हैं। पेपा, तुम्हें टमाटर पसंद है?
जी दादा पिग।
जॉर्ज, क्या तुम्हें टमाटर पसंद है?
ना, जॉर्ज को टमाटर पसंद नहीं है।
ओहो, तुम्हें सलाद के पत्ते पसंद हैं?
जी दादा पिग। ना, जॉर्ज को सलाद के पत्ते भी पसंद नहीं।
ओफो, मेरे पास कुछ तो ऐसा होगा जो जॉर्ज को पसंद हो। क्या तुम्हें खीरा पसंद है?
यक।
जॉर्ज को खीरा पसंद नहीं और सलाद के पत्ते भी पसंद नहीं और टमाटर भी नहीं।
तो जॉर्ज, तुम्हें कौन सी सब्जी पसंद है?
Chocolate cake. <laughs> बुद्धू जॉर्ज, चॉकलेट केक कोई सब्जी थोड़ी है।
हो हो हो, सब्जियों का जब अच्छा सलाद बन जाए तब शायद जॉर्ज को वो पसंद आएंगी।
वाह, बढ़िया टमाटर, सलाद पत्ते और खीरा। पहले इन्हें अच्छे से धोना होगा।
पेपा और जॉर्ज दादी पिग की सब्जियां धोने में मदद कर रहे हैं।
बस अब धोना बहुत हुआ।
दादी पिग ने टमाटर, सलाद पत्ते और खीरे का सलाद बनाया।
दादा पिग, सबको लंच पे बुलाइए।
लंच,
दादी पिग ने खाने में पिज्जा बनाया है।
और ये रहा सलाद, दादा के टमाटर, सलाद पत्ते और खीरा के साथ।
खाना शुरू करो।
हम्म,
हम्म, हम्म,
अब
जॉर्ज ने अपना पिज्जा खाया, पर जॉर्ज को टमाटर, सलाद पत्ते और खीरा पसंद नहीं।
ओह जॉर्ज, क्या तुम्हें सलाद पसंद नहीं?
नहीं।
जॉर्ज, इस ताज़े टमाटर का एक टुकड़ा खाकर तो देखो।
या।
जॉर्ज, ये खीरा है। दादा पिग ने इसे अपने बगीचे में उगाया है।
याक।
सलाद पत्ते का एक टुकड़ा खा लो, बहुत ही स्वादिष्ट है।
ओहो, रो नहीं जॉर्ज। देखो मैं क्या बनाता हूँ। अब ये बन गया है डायनासोर।
डायनासोर।
जॉर्ज को डायनासोर बहुत पसंद है। जॉर्ज टमाटर, सलाद पत्ते और खीरा खा रहा है।
शाबाश जॉर्ज।
थोड़ा और लोगे जॉर्ज?
भर गया।
जॉर्ज, क्या तुम और टमाटर, सलाद पत्ते और खीरा नहीं खा सकते?
जॉर्ज का पेट भर गया है।
जॉर्ज, क्या तुम्हारा पेट इतना भर गया है कि तुम कुछ भी नहीं खा सकते?
जॉर्ज और कुछ भी नहीं खा सकता।
ओह, तो तुम ये चॉकलेट केक बिल्कुल नहीं खाना चाहते?
Chocolate cake.
वाह वाह, लगता है जॉर्ज को दोबारा भूख लग गई।
Best friend.
Peppa अपनी सबसे अच्छी सहेली सूजी शीप का इंतजार कर रही है।
Hello Suzy. Hello Peppa.
Suzy sheep Peppa के साथ खेलने के लिए आई है। पेपा को सूजी पसंद है, सूजी को पेपा पसंद है। वो पक्की सहेलियां हैं।
पेपा, क्यों ना तुम और सूजी बेडरूम में जाकर खेलो।
ठीक है मम्मी।
जॉर्ज भी खेलना चाहता है। पेपा और सूजी को पेपा के बेडरूम में खेलना अच्छा लगता है और जॉर्ज को भी।
नहीं जॉर्ज, ये खेल सिर्फ बड़ी लड़कियों के लिए है। जाओ और अपने खिलौनों से खेलो।
पेपा और सूजी एक दूसरे के साथ खेलना चाहते हैं।
मैं एक बहुत छोटी सी परियों की राजकुमारी हूँ।
मैं अपनी जादू की छड़ी घुमाने वाली हूँ <laughs> और तुम्हें एक मेंढक बना दूंगी।
जॉर्ज को अपने आप खेलना अच्छा नहीं लगता। जॉर्ज भी खेलना चाहता है।
नहीं जॉर्ज, मैं सूजी के साथ खेल रही हूँ, तुम कहीं और जाकर खेलो।
जॉर्ज पेपा के साथ खेलना चाहता है। वो अकेला महसूस कर रहा है।
जॉर्ज, मुझे मदद चाहिए। मैं चॉकलेट चिप कुकीज बना रही हूँ। जरा बोल में से चख कर बताओ।
जॉर्ज को कुकीज बनाने में मम्मी की मदद करना अच्छा लगता है, लेकिन उसे पेपा के साथ खेलना ज्यादा अच्छा लगता है।
मैं एक नर्स बनना चाहती हूँ।
मैं डॉक्टर बनना चाहती हूँ।
लेकिन हमारा मरीज कौन बनेगा?
जॉर्ज!
पेपा और सूजी को डॉक्टर डॉक्टर खेलना अच्छा लगता है और जॉर्ज को भी। पेपा जॉर्ज की धड़कन सुनती है।
जॉर्ज, अब एक लंबी सांस अंदर लो और फिर खांसो। हम्म, मुझे लगता है तुम्हारा दिल थोड़ा ढीला है। मैं उस पर एक प्लास्टर लगाती हूँ।
मुंह खोलो प्लीज।
सूजी जॉर्ज का टेम्परेचर चेक करती है।
ओह डियर, तुम्हें बहुत ज्यादा बुखार है। मेरे ख्याल से तुम्हें तीन साल तक आराम करना होगा।
डैडी पिग जॉर्ज को देखने आए हैं।
ओ नहीं, क्या हुआ है जॉर्ज को?
चिंता मत कीजिए, ये सिर्फ खेल है। जॉर्ज हमारा मरीज बना है।
ओ समझा। क्या हम मरीज से मिल सकते हैं?
सिर्फ थोड़ी देर के लिए, वरना वो थक सकता है। कुकीज!
हाँ, ये जॉर्ज के लिए है। ये उसकी दवाई है ताकि ठीक हो जाए।
आ, माफ करना डॉक्टर, मेरी मदद कर सकती हो? मेरा पेट दुख रहा है। इसमें गुदगुदी होती है। ओ,
<laughs> मैं इसके गुड़गुड़ सुन सकती हूँ। मुझे लगता है आपको भूख लगी है। <laughs>
मुझे लगता है अच्छा होने के लिए मुझे बहुत सी कुकीज खानी चाहिए।
और मुझे भी।
और मुझे भी।
और मुझे भी।
<laughs>
पिकनिक। <laughs>
ये एक बड़ा प्यारा सा सुहाना दिन है। पेपा और उसका परिवार पिकनिक के लिए जा रहे हैं। डैडी पिग पिकनिक की टोकरी ला रहे हैं।
पिकनिक ब्लैंकेट, ब्रेड, चीज, टमाटर और लेमोनेड। हम कुछ भूल तो नहीं रहे हैं ना?
मम्मी का स्ट्रॉबेरी केक।
ओहो, मैं सिर्फ मजाक कर रहा था। मम्मी का घर का बनाया स्ट्रॉबेरी केक यहाँ है। सब तैयार?
तैयार।
तो फिर चलो। हो, हो, हो। ये हमारी पिकनिक के लिए बहुत सही जगह है।
हुर्रे!
हो, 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 हो। आ, बाहर अच्छा लगता है। हमें थोड़ा दौड़ना चाहिए और थोड़ी कसरत करनी चाहिए।
मैं तो खाना चाहती हूँ और सोना चाहती हूँ और दौड़ना तो बिल्कुल नहीं चाहती।
मुझे लगता है डैडी को थोड़ा दौड़ना चाहिए, उनका पेट बहुत बड़ा है।
पर मेरा पेट बड़ा नहीं है, लेकिन मैं बाद में थोड़ी कसरत करूंगा, चाहे कोई और करे ना करे।
<laughs> चलो खाते हैं।
अच्छा आइडिया है मम्मी पिग, मुझे बहुत भूख लगी है। स्वादिष्ट है।
<laughs>
आ, मुझे बहुत नींद आ रही है।
मुझे लगा था तुम थोड़ा दौड़ोगे डैडी पिग।
बाद में।
देखो, वहाँ तालाब में बत्तख है। मम्मी, क्या हम बत्तखों को खिला सकते हैं?
हाँ, तुम उन्हें ब्रेड खिला सकती हो।
पेपा और जॉर्ज को बतखों को खिलाना अच्छा लग रहा है।
मम्मी, मुझे लगता है उन्हें थोड़ा और चाहिए।
पेपा, वो आखिरी ब्रेड थी और उन्होंने काफी खा लिया है।
मुझे माफ कीजिए, हमारे पास और ब्रेड नहीं है।
बतखों को और खाना चाहिए।
लगता है डैडी पिग ने कुछ ज्यादा ही कसरत कर ली है। <laughs>
अब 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 क्या?
अब तुम यहाँ क्यों आई? पेपा ने तुम्हें बताया ना, यहाँ और ब्रेड नहीं है।
मम्मी, हमारे पास स्ट्रॉबेरी केक है।
ठीक है, अगर केक बच गया तो तुम उन्हें खिला सकती हो। <laughs>
मम्मी पिग का घर का बनाया स्ट्रॉबेरी केक सबको पसंद आया।
एक मक्खी, मुझे मक्खियों से चिढ़ है। शू!
चिढ़ने की क्या बात है मम्मी पिग, ये सिर्फ एक मक्खी ही तो है।
चलो जाओ मक्खी।
बिल्कुल हिलना मत मम्मी पिग, ये उड़ जाएगी।
देखा तुमने, तुम्हें कहा था बस हिलना मत। अरे चली जाओ, ये बचाओ, कोई इसे भगाओ, भगाओ इसे।
उम्मीद है मक्खी डैडी को काटेगी नहीं।
ओ, दूर हटो छोटी सी मक्खी।
नहीं, डैडी मक्खी से बहुत ज्यादा तेज भाग रहे हैं।
ओ, ओ,
इसके पहले कि मक्खी वापस आ जाए हमें केक खा लेना चाहिए। ओ नहीं, हम बत्तखों के लिए बचाना तो भूल ही गए।
मेरे ख्याल से वो चली गई है।
आपने कहा तो था कि आप दौड़ेंगे और कसरत करेंगे डैडी पिग, लेकिन यकीन नहीं होता कि ऐसा किया।
हो, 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 हो। अच्छा हुआ मैंने अपना स्ट्रॉबेरी केक किसी तरह से बचा लिया।
रुकिए डैडी, हमने बचा हुआ केक बत्तखों को खिलाने का वादा किया है।
ओह,
तुम्हारी किस्मत बहुत अच्छी है। चलो डैडी को शुक्रिया कहो।
तुम्हारा स्वागत है। हो हो।
घर जाने का समय हो गया, बतखों को गुड बाय कहो।
बाय बाय बत्तख, तुमसे फिर मिलेंगे। <laughs> Treasure hunt.
दादा और दादी पिग पेपा और जॉर्ज के लिए ट्रेजर हंट बना रहे हैं। दादी पिग ट्रेजर का मैप बना रही हैं। दादा पिग बगीचे में ट्रेजर को छुपाने के लिए जगह खोद रहे हैं।
दादा पिग, आपका काम हो गया। पेपा और जॉर्ज आते ही होंगे।
हो, हो, हो। परेशान होने की जरूरत नहीं दादी पिग।
पेपा और उसका परिवार आ गया है।
जल्दी करो दादा पिग, वो आ गए।
ओह, बस हो ही गया।
दादा पिग ने बिल्कुल वक्त पर काम खत्म कर दिया।
दादी पिग, हम आ गए। दादी
हेलो मेरे प्यारे बच्चों।
दादा पिग, दादा जी।
ओह, कैसे हो मेरे प्यारे बच्चों?
पेपा, जॉर्ज, तुम्हारे लिए ट्रेजर हंट बनाया है।
बगीचे में ही कहीं छुपा हुआ है खजाना।
वाह, खजाना! कहाँ है वो?
ओह, वो तो तुम्हें ढूंढना होगा।
ये रहा खजाने तक जाने का नक्शा।
और जॉर्ज मेरा पायरेट हैट पहन सकता है। ओह हेलो कैप्टन जॉर्ज।
ये मैप थोड़ा मुश्किल है। डैडी, आप मदद कीजिए।
क्यों नहीं पेपा, मुझे मैप पढ़ना आता है। ए, ये थोड़ा मुश्किल है।
ओह डैडी पिग, आपने नक्शा उल्टा पकड़ा है। <laughs>
अच्छा, मुझे भी ऐसे लगा था।
ये आसान है। लाल क्रॉस दिखाता है खजाना कहाँ है।
लेकिन गार्डन में वो दो सेब के पेड़ कहाँ हैं?
हम्म, मुझे नहीं पता।
तुम्हें मदद चाहिए?
हाँ प्लीज।
पहला क्लू बोतल में है, लेकिन बोतल कहाँ है?
मुझे दिख गई। <laughs>
पेपा ने पहला क्लू ढूंढ लिया है। बोतल में मैसेज है।
देखिए, ये रही बॉटल।
शाबाश पेपा, देखते हैं मैसेज में क्या लिखा है। ओह, ये तो एक पायरेट का मैसेज है।
मम्मी, क्या आप मैसेज पढ़ सकती हैं?
हम्म, इस समुद्री डाकू की राइटिंग बहुत ही खराब है।
नहीं नहीं, पायरेट की लिखावट बहुत अच्छी है।
नहीं, मैं तो कुछ भी नहीं पढ़ पा रही हूँ।
पायरेट ने लिखा है, निशानों का पीछा करो।
निशान का पीछा करो।
जॉर्ज को दूसरा क्लू मिला है, कुछ एरोस के निशान जो लकड़ियों से बने हैं।
देखो, वो उस तरफ जा रहे हैं।
पेपा और जॉर्ज एरोस का पीछा कर रहे हैं।
देखो जॉर्ज, एक चाबी।
पेपा को अगला क्लू मिला है, एक चाबी।
बहुत अच्छे पेपा, अब सिर्फ तुम्हें खजाने का बॉक्स ढूंढना है जो इससे खुलेगा।
लेकिन यहाँ और कोई क्लू नहीं है।
तुम्हें नक्शे को ठीक से देखना चाहिए। देखो पेपा, नक्शे में दो सेब के पेड़ भी हैं।
यहाँ एक सेब का पेड़ है और ये रहा दूसरा सेब का पेड़। इसका मतलब खजाना यहाँ है।
तो चलो देखते हैं। ओ नहीं, यहाँ पर तो कुछ भी नहीं है। जरा रुको, यहाँ पर कुछ है।
वाह, खजाना!
बहुत अच्छे।
<laughs> मेरे पास इसकी चाबी है।
वाह, यकीन नहीं होता, सोने के सिक्के, ये तो बहुत कीमती होंगे।
हाँ, उससे भी ज्यादा। ये सोने के सिक्के नहीं हैं, ये तो चॉकलेट के सिक्के हैं।
और यहाँ सबके लिए चॉकलेट के सिक्के हैं।
पेपा और जॉर्ज को चॉकलेट के सिक्के पसंद हैं। सभी को चॉकलेट के सिक्के पसंद हैं।
दादी, दादा, ये सबसे अच्छे खजाने की खोज थी। <laughs> पैनकेक्स।
चाय का वक्त है और मम्मी पिग सबको सरप्राइज देने वाली हैं।
आज है पैनकेक्स का दिन।
पैनकेक्स यमी, अरे वाह!
<laughs> मुझे पैनकेक्स बहुत पसंद है।
सबको पैनकेक्स बहुत पसंद हैं।
मैं पैनकेक्स पलटने में बहुत ही माहिर हूँ, ये मुझ पर छोड़ दो।
पक्का ना डैडी पिग? पिछली बार पैनकेक जमीन पर गिराने से आप जरा चिड़चिड़े हो गए थे।
मैं चिड़चिड़ा नहीं हुआ था, वो तो उस तवे की प्रॉब्लम थी।
<laughs> मम्मी, क्या हम भी पैनकेक बनाने में आपकी मदद कर सकते हैं?
तुम आटा बनाने में मेरी मदद कर सकते हो। पहले मैं बाउल में सूखा आटा डालूंगी।
ओह।
अब मैं अंडा डालूंगी। अब दूध, फिर सबको हिलाऊंगी।
मम्मी, क्या मैं कर सकती हूँ?
हाँ जरूर पेपा।
पेपा को ये करने में बहुत मजा आ रहा है। जॉर्ज भी उसका साथ दे रहा है।
नहीं जॉर्ज, ऐसे मत करो। <laughs>
अच्छा, अब बहुत हुआ हिलाना। मैं पैनकेक्स बनाती हूँ, तुम दोनों टेबल पर बैठो।
मम्मी पिग अब पैनकेक को पलटेंगी।
वाह!
उसे थोड़ा और ऊपर उछाल सकती हो मम्मी पिग।
जब अपना पैनकेक उछालोगे ना, तब हमें सिखाना डैडी पिग।
मम्मी पिग ने जॉर्ज के पैनकेक के ऊपर थोड़ा सिरप डाला। यम्मी। ये पैनकेक पेपा के लिए है।
वाह!
<laughs>
तुम इसे और ऊपर उछाल सकती हो मम्मी पिग।
जब अपना पैनकेक उछालोगे तब मुझे दिखाने का चांस तुम्हें मिलेगा daddy pig.
Syrup please. Mmm, yummy. <laughs>
ये पैनकेक मम्मी पिग के लिए है।
Hooray! <laughs>
तुम अब भी उन्हें ज्यादा ऊंचा नहीं उछाल रही मम्मी पिग।
अगला पैनकेक आपका ही है डैडी पिग, तो अब आप ही करके बताइए। उम, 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 बहुत यम्मी है।
<laughs> अब सबकी नजर मुझ पर हो। एक अच्छा पैनकेक बनाने का राज उसे हवा में ऊपर उछालना होता है। एक, दो और तीन।
<gasps>
<laughs> बुद्धू डैडी।
ओह, मैंने कुछ ज्यादा ही ऊपर उछाल दिया।
<laughs> अब क्या करें, ये तो आखिरी पैनकेक था।
इसे नीचे लाना बहुत ही आसान है।
ओफो, डैडी पिग अपने पैनकेक तक नहीं पहुंच पा रहे।
आप फिक्र मत करो डैडी पिग, शायद उसे मैं निकाल सकती हूँ। चलो ऊपर चले बच्चों।
मम्मी पिग क्या प्लान बना रही हैं?
तीन की गिनती होने पर हम सबको ऊपर नीचे कूदना है, ठीक है? एक, दो, तीन, कूदो।
ये सब कर क्या रहे हैं?
काम हो गया। अब डैडी पिग को उनका पैनकेक मिल गया।
डैडी के सिर पर पैनकेक है।
ओह, <laughs> आपके पैनकेक पर सिरप डैडी पिग।
ठीक है, डालो। एक, दो और तीन। हम्म, यम्मी पैनकेक।
बुद्धू डैडी। गर्मी का दिन।
सूरज चमक रहा है, बहुत ज्यादा धूप है।
कितना प्यारा सुहाना दिन है।
पेपा और जॉर्ज ने अपने जूते पहने हुए हैं मिट्टी के गड्ढों में कूदने के लिए।
मुझे मिट्टी के गड्ढे बहुत पसंद हैं। ओह,
ओफो, धूप इतनी तेज है कि सारे गड्ढे सूख गए हैं।
मम्मी, डैडी, गड्ढे सारे सूख गए हैं और हम उनमें कूद नहीं सकते।
कोई बात नहीं पेपा, इतनी धूप है तो तुम अपने स्विमिंग पूल में खेल सकती हो।
हाँ, स्विमिंग पूल। <laughs>
लेकिन पहले तुम्हें अपने स्विमिंग कॉस्ट्यूम पहनने होंगे।
जी मम्मी पिग।
<laughs>
पेपा और जॉर्ज ने अपने स्विमिंग कॉस्ट्यूम पहन लिए हैं। मम्मी पिग ने भी स्विमिंग कॉस्ट्यूम पहन लिया है और डैडी पिग ने भी स्विमिंग कॉस्ट्यूम पहन लिया है।
बहुत धूप है, तुम्हें सनक्रीम की जरूरत पड़ेगी।
याक, बहुत चिपचिपा और गंदा है। याक।
हो, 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 इसकी क्या जरूरत है?
है, आज हम सबको जरूरत है।
ओह, चलो जॉर्ज, इस पैडलिंग पूल में हम थोड़ी हवा भर देते हैं।
डैडी पिग पैडलिंग पूल में हवा भर रहे हैं।
ओह, कितना आसान है।
पेपा ने पाइप पकड़ी और मम्मी ने पानी शुरू कर दिया।
पानी कहाँ है?
पेपा और जॉर्ज को अपना पैडलिंग पूल बहुत पसंद है।
Ice cream, ice cream,
Miss Rabbit ice cream लाई है।
Ice cream.
गर्मी के दिनों में मिस रैबिट आइसक्रीम बेचती है।
मम्मी, डैडी, क्या जॉर्ज और मैं आइसक्रीम खा सकते हैं?
अच्छा ठीक है, वैसे भी आज बहुत ज्यादा गर्मी है।
क्या मुझे भी आइसक्रीम मिलेगी?
सबको आइसक्रीम पसंद है।
Hello mummy pig, Peppa और जॉर्ज।
Hello miss rabbit,
आपको कौन सी आइसक्रीम चाहिए?
क्या मुझे कोन मिल सकता है प्लीज?
हाँ जरूर मिल सकता है पेपा।
Thank you.
मेरे लिए और डैडी पिग के लिए भी वही देना प्लीज।
और छोटे मिस्टर जॉर्ज को क्या चाहिए?
डायनासोर।
डायनासोर?
बुद्धू जॉर्ज, वो हर चीज के लिए डायनासोर कहता है।
पर अच्छी बात यह है कि मेरे पास डायनासोर के आकार में एक कैंडी है। ये लो।
<laughs> डायनासोर।
जॉर्ज, पिघलने से पहले अपनी आइस कैंडी खत्म करो।
डायनासोर।
जॉर्ज को डायनासोर की आइस कैंडी इतनी पसंद है कि वो उसे खत्म नहीं करना चाहता।
Thank you miss Rabbit.
सब मजे करो।
जॉर्ज, मुझे लगता है तुम्हें अपनी आइस कैंडी खत्म करनी चाहिए पिघलने और जमीन पर गिरने से पहले।
ओहो, जॉर्ज की डायनासोर आइस कैंडी पिघलकर जमीन पर गिर गई।
कोई बात नहीं जॉर्ज, तुम डैडी के आइसक्रीम में से खा सकते हो, वो बुरा नहीं मानेंगे।
इतनी ज्यादा गर्मी है कि डैडी पिग सो गए।
डैडी पिग को गर्मी लग रही है।
चलो उन्हें ठंडा करने के लिए उन पर पानी डालते हैं।
अच्छा आइडिया है पेपा।
क्या हुआ?
आप गर्मी से पूरे लाल हो गए थे,
इसीलिए हमने आप पर पानी डाला।
ओह अच्छा, thank you Peppa.
<laughs> देखो पानी के गड्ढे। चलो जॉर्ज, जूते पहनो। <laughs>
पेपा और जॉर्ज ने अपने जूते पहने हैं। पेपा और जॉर्ज को ऐसा गर्मी वाला दिन पसंद है, पर सबसे ज्यादा उन्हें गड्ढों में ऊपर नीचे कूदना पसंद है।
क्लोई का कठपुतली का खेल।
पेपा और उसका परिवार अंकल पिग, आंटी पिग और कजिन क्लोई से मिलने जा रहे हैं।
मुझे लगता है अंकल पिग हमेशा की तरह लंच खाने के बाद सो जाएंगे।
डैडी पिग, आपको अपने भाई के बारे में ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए, खासकर बच्चों के सामने।
पर सही तो है, अंकल पिग बहुत ज्यादा खाना खाते हैं और जोर जोर से खर्राटे मारकर सो जाते हैं। ये ऐसे।
अरे पेपा, जॉर्ज, मैंने जो कहा वो सब भूल जाओ।
ठीक है डैडी।
पेपा और उसका परिवार अंकल पिग और आंटी पिग के घर पहुंच गए हैं।
Hello aunty pig, hello uncle pig.
Hello.
Hello, कैसे हैं आप?
बिल्कुल ठीक हो, तुम कैसे हो?
अंकल पिग डैडी पिग के भाई हैं। क्लोई पिग पेपा और जॉर्ज की बहन है।
Hello Chloe.
Hello Peppa, hello George. मुझे तुम्हें कुछ दिखाना है।
हमारे लिए रुको।
ये है मेरा नया कठपुतली यानी पपेट थिएटर। मेरे डैडी ने मेरे लिए बनाया है।
वाह!
मैंने दो पपेट्स पहले ही बनाए हैं। इसका नाम है क्लोई। हेलो, मैं हूँ क्लोई पिग। और ये है मेरे daddy
uncle pig.
Hello Peppa, मैं हूँ अंकल पिग।
क्लोई, क्या मैं और जॉर्ज भी पपेट्स बना सकते हैं?
हाँ।
क्लोई पपेट की आंखें पेंट कर रही है।
मैं मुंह बनाऊं?
हाँ बनाओ।
मेरा नाम पेपा है।
जॉर्ज, तुम्हें कौन सा पपेट बनाना है?
डायनासोर।
क्या डायनासोर?
जॉर्ज हर चीज के लिए डायनासोर ही कहता रहता है।
ठीक है, डरावना डायनासोर पपेट बनाते हैं।
क्लोई जॉर्ज के लिए डायनासोर बना रही है।
इसे नुकीले दांत चाहिए, ऐसे डरावना डायनासोर।
लंच तैयार है।
आ रहे हैं। खाने के बाद हम सबको पपेट शो दिखाएंगे।
आंटी पिग ने खाने में नूडल्स बनाए हैं।
ये नूडल्स तो बहुत ही स्वादिष्ट हैं।
अब तक के सबसे बेस्ट नूडल्स।
तुम दोनों भाई भाई हो, ये पता चल रहा है।
हर चीज में एक जैसे हैं।
क्या मतलब है तुम्हारा?
हम बिल्कुल अलग हैं।
पेपा, जॉर्ज और मैं सबको एक पपेट शो दिखाने वाले हैं।
बहुत अच्छे, तैयारी हो जाए तो बताना।
बाद में मिलते हैं।
पपेट शो, मजा आएगा। क्या और नूडल्स खाने के लिए वक्त है?
क्या मैं भी खा सकता हूँ? पपेट शो शुरू होने वाला है।
हेलो, मेरा नाम है क्लोई।
और मैं हूँ पेपा। एक डायनासोर!
एक डरावना डायनासोर।
क्या बात है, बहुत अच्छे बच्चों।
बहुत अच्छे।
मैं हूँ uncle Pig.
Hello uncle Pig.
Hello Peppa. हो हो हो।
<laughs> ये तो बिल्कुल आपकी तरह लग रहा है।
लग रहा है उन्होंने मेरा पेट बहुत बड़ा बना दिया।
हो हो हो, मुझे मेरा लंच पसंद आया।
अंकल पिग, क्या अब आप सो जाएंगे और हमेशा की तरह खर्राटे मारेंगे?
क्या मतलब है तुम्हारा?
डैडी कहते हैं कि आप हमेशा सोते हैं और जोर से खर्राटे मारते हैं, ऐसे।
तुम्हारे डैडी सही कहते हैं, मैं सचमुच खर्राटे मारता हूँ।
डैडी पिग, आपको अंकल पिग के बारे में ये सब बातें नहीं बोलनी चाहिए थी।
मुझे नहीं लगता ये दोनों कुछ भी सुन रहे होंगे।
डैडी पिग और अंकल पिग सो गए हैं।
पता चल रहा है दोनों भाई भाई हैं।
आ, क्या हुआ?
ये क्या, पपेट शो अभी तक शुरू नहीं हुआ?
पेपा और उसका परिवार कैंपिंग के लिए जा रहे हैं।
मुझे कैंपिंग बहुत पसंद है। हम पहुंच गए। पेपा, जॉर्ज, ये टेंट मैं छोटा था तब से मेरे पास है।
डैडी, आप इन चीजों से टेंट कैसे बनाएंगे?
चिंता मत करो पेपा, मैं कैंपिंग में एक्सपर्ट हूँ। मम्मी पिग, लकड़ियों पर टेंट लगाओ प्लीज। देखा तुमने, कितना आसान है। ओह,
क्या ये खूंटे किसी काम के हैं?
बिल्कुल, मैं पेग्स के बारे में तो भूल ही गया।
पेग्स के सहारे टेंट खड़ा हो गया।
हो गया।
ये टेंट थोड़ा छोटा लग रहा है।
जब मैं छोटा था तो ये बहुत बड़ा था, लेकिन अब ये छोटा क्यों लग रहा है?
क्योंकि तब आप बच्चे थे और अब आप बड़े हो गए हो डैडी पिग।
और आपका पेट सबसे बड़ा हो गया है।
हो, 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 पेट से याद आया, चलो खाना बनाते हैं।
हाँ, हाँ।
आग जलाने के लिए हमें लकड़ियां जमा करनी होगी।
पेपा और जॉर्ज कैंप फायर के लिए लकड़ियां ढूंढने में डैडी पिग की मदद कर रहे हैं।
जॉर्ज, मैं लकड़ियां उठाऊंगी और तुम इन्हें पकड़ लेना। लकड़ियां इकट्ठा करने में मजा आ रहा है।
बहुत अच्छे, इतनी काफी है। बहुत अच्छा कैंप फायर है। अब जलाते हैं।
ये रही माचिस।
हो, हो, हमें माचिस की जरूरत नहीं है।
डैडी, माचिस के बगैर कैसे जलाओगे?
मैं पुराने तरीके से आग जलाने वाला हूँ। दो लकड़ियों को एक दूसरे पर घिसकर।
डैडी पिग कैंप फायर जलाने के लिए दो लकड़ियां एक दूसरे पर घिस रहे हैं।
आग कहाँ है डैडी?
थोड़ा सब्र करो।
वाह!
देखा कितना आसान है।
अब हम टमाटर का सूप गर्म कर सकते हैं।
आ, प्रकृति की आवाजें सुनाई दे रही हैं।
ये कैसी आवाज है?
ये कीड़ों की चींची आवाज है।
ये किसकी आवाज थी?
वो उल्लू है, देखो वहां पर।
वाह! और ये कैसी आवाज है?
ओह, मुझे समझ नहीं आ रहा।
ये डैडी के पेट की आवाज है। <laughs>
मेरे पेट की आवाज प्रकृति की सबसे अच्छी आवाज है। इसका मतलब खाने का वक्त हो गया।
मुझे टमाटर सूप बहुत पसंद है।
मुझे भी।
<laughs> और अब सुनो डैडी पिग की एक और आवाज।
आ, क्या, क्या?
चलो बच्चों, टेंट के अंदर अब सोते हैं।
हम सब इसमें कैसे जा पाएंगे? ये तो बहुत छोटा सा है।
सब ठीक है, जाओ तो अंदर। चलो मम्मी पिग, थोड़ी जगह दो मुझे।
डैडी, आप इस टेंट के लिए बहुत बड़े हैं।
कोई बात नहीं, वैसे भी मुझे बाहर सोना अच्छा लगता है।
Good night daddy pig.
Good night daddy.
Good night.
सबको good night.
Mummy pig, Peppa और जॉर्ज टेंट में सो रहे हैं और डैडी पिग बाहर सो रहे हैं तारों के नीचे।
हाँ, मुझे कैंपिंग बहुत पसंद है। खुली हवा में तारों के नीचे सोना। शायद यह आइडिया कुछ खास नहीं था।
सुबह हो गई है।
डैडी, टेंट में बहुत अच्छा लगा और बहुत मजा आया। ओह, डैडी कहाँ है?
डैडी पिग चले गए।
बेचारे डैडी पिग, बारिश की वजह से उन्हें ठंड लग रही होगी। अब कहाँ है वो? ये कैसी आवाज है?
ये तो खर्राटों की आवाज लग रही है। <laughs> डैडी पिग, डैडी आप ठीक हैं?
क्या हुआ? हाँ बिल्कुल ठीक हूँ, मुझे क्या होगा। कैंपिंग में तो मैं एक्सपर्ट हूँ। मैं गाड़ी में आकर सो गया।
<laughs> बुद्धू डैडी पिग।
हो, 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 मुझे कैंपिंग बहुत पसंद है।
The museum.
Peppa और उसका परिवार म्यूजियम जा रहे हैं।
डैडी, म्यूजियम क्या होता है?
ऐसी जगह जिसमें बहुत पुरानी और दिलचस्प चीजें होती हैं।
आपसे भी पुरानी?
हाँ, मुझसे बहुत बहुत पुरानी।
ओह, बहुत ही पुरानी।
हो, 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 हो।
एक कमरे में राजा और रानियों की बहुत सारी चीजें भरी पड़ी हैं।
हाँ, मुझे राजा रानी का कमरा देखना है।
वहाँ और एक कमरा है जिसमें असली डायनासोर है।
Whoa, dinosaur. Yeah.
<laughs>
Hello mummy pig.
Hello miss Rabbit.
कितने टिकट चाहिए आपको?
दो बड़े और दो बच्चे।
डायनासोर।
<laughs> और एक डायनासोर।
पेपा को वो कमरा देखना है जिसमें कई साल पहले हुए राजा और रानियों की चीजें हैं।
वाह!
डायनासोर।
पर जॉर्ज को असली डायनासोर देखना है।
रोना मत जॉर्ज, इसके बाद हम डायनासोर देखने जाएंगे। पेपा, ये सारी चीजें कई साल पहले रानी इस्तेमाल करती थी। ये है रानी की खास कुर्सी, उसे सिंहासन कहते हैं।
बहुत सुंदर है।
ये है रानी की ड्रेस।
कितनी प्यारी है।
देखो पेपा, ये है रानी का सोने का मुकुट।
वाह, बहुत सुंदर है। मम्मी, रानी का टीवी कहाँ है?
पेपा, उस समय टीवी नहीं होते थे।
टीवी नहीं थी? पर क्या उनके पास कंप्यूटर थे?
नहीं, उस समय कंप्यूटर भी नहीं थे।
वो दिन भर क्या करते थे?
<laughs>
मम्मी, अगर मैं रानी होती तो जितना चाहूं उतना केक खाती।
पेपा खुद को रानी समझ रही है।
अब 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 यम्मी।
क्या आपको कुछ और चाहिए रानी पेपा?
हाँ, और केक प्लीज।
अभी ला कर देती हूँ।
चलो अभी सब लोग।
आ रही हूँ डैडी। डैडी, मैं हूँ रानी पेपा। मुझसे बात करते वक्त आपको झुकना होगा।
ओह, मुझे प्लीज माफ कर दीजिए रानी साहिबा।
और वैसे आप क्या करते हैं?
मैं आपका डैडी हूँ।
हम्म, ये तो बड़ा मजेदार काम होगा।
हाँ, बड़ा ही मजेदार काम है ये।
और ये कौन सा कमरा है?
ये डायनासोर का कमरा है।
डायनासोर का कमरा? जॉर्ज, ये डायनासोर का कमरा है।
डायनासोर।
डायनासोर कहाँ है?
वो कहीं कमरे में ही है।
मुझे नहीं दिख रहा। लगता है बहुत ही छोटा डायनासोर है।
असल में पेपा, वो बहुत ही बड़ा है।
वाह!
ये असली डायनासोर की हड्डियां हैं।
डायनासोर।
जॉर्ज खुद को डायनासोर समझ रहा है।
डायनासोर!
आ गया, बचाओ बचाओ।
<laughs> डायनासोर का कमरा जॉर्ज को सबसे ज्यादा पसंद है।
राजा और रानी का कमरा मुझे सबसे ज्यादा पसंद है।
और लगता है डैडी पिग पहले ही अपनी पसंद के कमरे में चले गए।
वो कौन सा कमरा है मम्मी?
जिस कमरे में केक्स हैं।
डैडी पिग को पसंद है म्यूजियम का कैफे।
चलो आकर खा लो।
ओह हाँ, ये सबसे अच्छा कमरा है। <laughs> Polly parrot.
Peppa और उसका परिवार ग्रैनी पिग और ग्रैंडपा पिग से मिलने आए हैं।
Granny Pig, Grandpa Pig,
Granny Pig, Papa Pig.
Hello मेरे छोटे बच्चों, अंदर आ जाओ। हमारे पास एक सरप्राइज है।
वो क्या है?
हमारे पास है एक नया पेट। क्या बता सकते हो वो क्या है?
डायनासोर।
अरे नहीं, डायनासोर नहीं है वो। आओ और देखो।
ग्रैनी पिग और ग्रैंडपा पिग के पास है एक पेट पैरट।
Peppa, George, ये है हमारा पेट पैरट। इसका नाम है Pretty Polly. Pretty Polly.
Pretty Polly.
ओह।
मैं एक होशियार पैरट हूँ।
मैं एक होशियार पैरट हूँ।
<laughs> मम्मी, ग्रैनी जो भी कहती है पॉली उसकी नकल क्यों करता है?
पैरट्स ऐसा ही करते हैं। चलो दिखाती हूँ। Hello Polly.
Hello Polly.
कितना प्यारा सा पैरट है।
कितना प्यारा सा पैरट है।
आ जाओ सब लोग, चाय पीते हैं। Peppa, George, आ जाओ। यहाँ चॉकलेट केक है।
अरे ग्रैनी।
पेपा और जॉर्ज को चॉकलेट खाना पसंद है, लेकिन आज वो वापस जाकर पॉली पैरट के साथ खेलने की जल्दी में हैं।
खत्म हो गया।
<laughs> तुम बच्चे कितना शोर करते हो।
ग्रैनी, क्या हम दोनों जाकर पॉली पैरट को देख सकते हैं?
क्या तुमने अपना चॉकलेट केक पूरा खत्म कर लिया? फिर तुम जा सकते हो।
जॉर्ज, पॉली को कुछ कहो ना।
जॉर्ज थोड़ा झिझक रहा है।
हेलो।
हेलो।
पेपा और जॉर्ज को पॉली पैरट के साथ खेलने में सच में मजा आ रहा है।
मैं हूँ Peppa Pig.
मैं हूँ Peppa Pig.
जॉर्ज, कुछ बोलो।
पेपा और जॉर्ज पैरट बनने का नाटक कर रहे हैं।
मैं हूँ Polly parrot.
Peppa Polly parrot को कहने के लिए कुछ और सोच रही है।
मैं एक बातूनी पैरट हूँ।
मैं एक बातूनी पैरट हूँ।
पेपा, जॉर्ज, क्या तुम पॉली के साथ खेल रहे हो?
जी ग्रैनी।
पॉली सच में एक प्यारा पैरट है।
हाँ ग्रैनी।
मैं एक होशियार पैरट हूँ।
मैं एक बातूनी पैरट हूँ। मैं एक बातूनी पैरट हूँ।
ओ, क्या कहूँ?
ओहो।
<laughs>
Hiccups.
Peppa, George, mummy और डैडी नाश्ता कर रहे हैं। ये एक प्यारा सा सुहाना दिन है। पेपा और जॉर्ज गार्डन में खेलने के लिए जाना चाहते हैं।
मम्मी, क्या हम खेलने के लिए बाहर जाएं?
तुम अपना नाश्ता खत्म करके बाहर खेलने जा सकते हो।
जॉर्ज, अपना जूस इतनी जल्दी मत पियो।
जॉर्ज ने अपना जूस जल्दी से पी लिया और अब उसको हिचकियां लग गई हैं।
क्या अब हम जा सकते हैं मम्मी?
नहीं, जॉर्ज को हिचकी आ रही हैं।
लेकिन जॉर्ज की हिचकियां बंद हो गई मम्मी। हो गई है ना जॉर्ज?
ठीक है, तुम बाहर खेलने जा सकती हो, लेकिन जॉर्ज का ध्यान रखना।
पेपा और जॉर्ज को गार्डन में खेलना पसंद है।
जॉर्ज, मैं बॉल फेंकने वाली हूँ, फिर तुम उसे पकड़ना, ठीक है? जॉर्ज, हिचकियां लेना बंद करो। जॉर्ज, अब तुम बॉल मेरी तरफ फेंको, मैं उसे पकड़ूंगी। जॉर्ज,
ओह डियर, जॉर्ज की हिचकियों से खेल बिगड़ रहा है।
जॉर्ज, मैं जानती हूँ हिचकियां कैसे ठीक करनी है। तुम वैसा करो जैसा मैं कहूँ। <laughs> अपने सिर को खुजाओ और पेट को रगड़ो। बढ़िया, अब तुम्हारी हिचकियां बंद हो गई।
पेपा ने हिचकियों का जो इलाज किया उसने काम नहीं किया।
जॉर्ज, ये तुमने बिल्कुल गलत किया। मुझे हिचकियां ठीक करने का अच्छा तरीका आता है। पहले एक टांग पर तीन बार ऊपर नीचे कूदो। अब अपना हाथ हिलाओ ऊपर और नीचे और अपनी जीभ बाहर निकालो। और अब अपनी आंखें बंद करो और तेजी से घूमो, सिर्फ तीन बार।
पेपा के नए इलाज ने भी काम नहीं किया। जॉर्ज को अभी भी हिचकियां आ रही हैं।
मैं जानती हूँ हिचकियों का इलाज। बीमार पिगी को एक शॉक दिया जाना चाहिए। जॉर्ज, मैं तुम्हें डराने वाली हूँ, लेकिन तुम्हें याद रखना ये सिर्फ एक खेल है और इससे तुम्हारी हिचकियां बंद हो जाएंगी। याद रखना, ये सिर्फ डराने का खेल है।
पेपा, तुम्हें जॉर्ज के साथ ऐसे नहीं खेलना चाहिए, ये बहुत छोटा है।
माफ करना मम्मी, मैं जॉर्ज की हिचकियां रोकने की कोशिश कर रही थी।
जॉर्ज की हिचकियां बंद हो गईं। डैडी पिग जूस के दो गिलास लेकर आते हैं।
जॉर्ज, इस तरह पियोगे तो फिर से हिचकियां लग जाएंगी।
मैं उतनी छोटी नहीं हूँ जितना जॉर्ज। मैं अपना जूस बहुत जल्दी पी सकती हूँ।
मम्मी पिग का बर्थडे।
आज मम्मी पिग का बर्थडे है। डैडी पिग ने मम्मी पिग के लिए ब्रेकफास्ट बनाया है।
Happy birthday mummy pig.
Peppa और जॉर्ज ने मम्मी पिग के लिए बर्थडे कार्ड बनाया है।
Happy birthday mummy.
ओह, ये कितना प्यारा बर्थडे सरप्राइज है।
और भी बहुत सारे सरप्राइजेस मिलेंगे। अपने बर्थडे के ब्रेकफास्ट का मजा ले लो, आराम से खाओ। <laughs>
हम्म, यम्मी।
जल्दी करो, हमें बाकी सारी तैयारी करनी है।
डैडी पिग ने मम्मी पिग के लिए बर्थडे केक बनाया है।
अब हमें सिर्फ कैंडल्स लगाने हैं। एक, दो।
मैं आ रही हूँ।
मम्मी पिग ने अपना बर्थडे ब्रेकफास्ट खत्म कर लिया।
मम्मी आ रही है।
ओह नहीं, हम अभी तैयार नहीं हैं। आ, कौन है?
मैं हूँ मम्मी, क्या मैं अंदर आऊँ?
नहीं नहीं।
यहाँ पर कुछ सीक्रेट चल रहा है क्या?
आ, नहीं, कुछ भी तो नहीं, लेकिन तुम अंदर नहीं आ सकती।
अच्छा। <laughs>
मम्मी पिग, तुम आराम से हॉल में जाकर बैठ क्यों नहीं जाती?
हाँ, ये अच्छा है।
वैसे भी तुम्हारा बर्थडे है।
ठीक है पेपा, मुझे पता है सोफा कहाँ रखा है।
<laughs> ये लो एक अच्छा सा magazine.
Thank you Peppa.
और प्यारा सा म्यूजिक सुनो।
Thank you Peppa.
<laughs>
<laughs> हमें उतनी कैंडल्स चाहिए जितनी मम्मी की उम्र है।
एक, दो, तीन।
ओ नहीं, हमारे पास उतनी कैंडल्स नहीं है।
डैडी, मम्मी कितने साल की है?
मैं तुम्हारे कान में बताता हूँ।
वाह, बहुत बड़ी है।
हो, हो, हो। मुझे लगता है तीन कैंडल्स काफी हो जाएंगी।
मम्मी पिग का बर्थडे केक तैयार है।
हुर्रे! <laughs>
हमें और कुछ नहीं, बस अब हॉल की सजावट करनी है।
ओह
हेलो मम्मी।
ओह, आ गए तुम लोग। मैं थोड़ी बोर हो रही थी।
मम्मी, क्या आप गार्डन में एक वॉक लेना चाहेंगी?
<laughs> क्या मेरे पास और कोई रास्ता है?
नहीं। <laughs> बाय बाय मम्मी, अच्छा सा वॉक लेना। हम आपको जल्दी बुला लेंगे, ठीक है?
मैं तो भूल ही गई थी कि बर्थडे पर कितना काम करना पड़ता है।
डैडी पिग, पेपा और जॉर्ज हॉल को सजा रहे हैं।
<laughs> <laughs> मजा आ रहा है।
दादा और दादी पिग मम्मी पिग का बर्थडे मनाने आए हैं। Happy birthday mummy pig.
क्या तुम अंदर नहीं आ रही?
ओह, मैं अभी अंदर नहीं आ सकती। डैडी पिग, पेपा और जॉर्ज मेरे बर्थडे के लिए कुछ सीक्रेट कर रहे हैं।
ओह, अच्छी बात है, बाद में मिलते हैं।
बाय।
<laughs> मम्मी, क्या अब आप अंदर आना चाहोगी?
हाँ, बिल्कुल आऊंगी।
आंखें बंद करो। अपनी आंखें बंद ही रखो मम्मी। <laughs>
एक, दो, तीन, अपनी आंखें खोलो।
Happy birthday mummy pig.
कितना प्यारा सरप्राइज है ये।
चलो अब कैंडल्स बुझाओ और विश मांगो।
<laughs> मम्मी मम्मी अपना गिफ्ट खोलो। गेस करो इसमें क्या है?
मुझे नहीं पता।
तो खोलो और देखो।
ये तो बहुत ही खूबसूरत ड्रेस है।
वाह,
आप खूबसूरत हो मम्मी।
अब इसे पहनकर किसी अच्छी जगह पर जाना चाहिए।
ये क्या है?
दो टिकट्स आज रात के फिल्म की। चलो चलें।
Thank you.
Mummy pig को फिल्म देखना पसंद है। मैं और दादी पिग बच्चों को घर पर संभाल लेंगे।
हुर्रे!
कितना अच्छा बर्थडे है। लगता है मैं दुनिया की सबसे लकी मम्मी हूँ।
और खूबसूरत भी।
The Tooth Fairy.
Peppa और जॉर्ज अपना फेवरेट खाना खा रहे हैं, नूडल्स।
हो, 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 कितना शोर मचा रहे हो।
खत्म हुआ।
आ, अब हमें थोड़ी शांति मिलेगी।
ये क्या है?
ये दांत है।
ये कहाँ से आया?
<laughs> पेपा, तुम्हें जाकर आईने में देखना चाहिए।
<laughs> ओह,
हो, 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 हो।
ये तो मेरा दांत है। ये कैसे गिर गया?
फिक्र मत करो पेपा, ये दूध का दांत है, वो तो गिरते ही हैं।
नया दांत आ जाएगा ना मम्मी?
हाँ, जरूर आएगा पेपा। इसका ये मतलब है कि आज टूथ फेरी तुमसे मिलने आएगी।
Tooth fairy?
हाँ, टूथ फेरी। अगर तुम अपना दांत तकिए के नीचे रखोगी तो टूथ फेरी आएगी।
टूथ फेरी तुम्हारा दांत लेकर जाएगी और उसकी जगह वो एक चमचमाता सिक्का रखेगी।
जब मैं बड़ी होंगी मैं टूथ फेरी बनूंगी।
हो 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 हो। और जब तुम बड़े हो जाओगे तो तुम क्या बनोगे जॉर्ज?
डायनासोर।
<laughs> एक डायनासोर। <laughs>
जल्दी करो जॉर्ज, सोने का वक्त है, नहीं तो हम टूथ फेरी को नहीं देख पाएंगे।
सोने से पहले पेपा और जॉर्ज अपने दांत ब्रश करते हैं।
पेपा, तुम क्या कर रही हो?
मैं अपना दांत ब्रश कर रही हूँ ताकि टूथ फेरी के लिए वो अच्छा और साफ हो।
<laughs>
पेपा जल्द से जल्द सोना चाहती है। पेपा अपना टूटा हुआ दांत तकिए के नीचे रखती है टूथ फेरी के लिए।
गुड नाइट पेपा और George।
Good night mummy, good night daddy.
Good night प्यारे बच्चों।
<laughs> George, मैं तो सोऊंगी नहीं। चलो हम दोनों पूरी रात जागते हैं और टूथ फेरी से मिलते हैं। <laughs> ये टूथ फेरी कब आएगी? हाँ,
टूथ फेरी को आने में काफी देरी हो रही है।
कहाँ है वो टूथ फेरी?
वो आवाज कैसी थी? क्या वो टूथ फेरी है?
जॉर्ज, क्या तुमने कुछ सुना? ओह जॉर्ज,
ओह, यह आवाज तो जॉर्ज के खराटों की है। वो इतना थका हुआ था कि सो गया।
जॉर्ज रात को बहुत देर तक जग नहीं सकता, पर मैं जग सकती हूँ। मैं जागते रहूंगी और टूथ फेरी को देखूंगी। मैं नहीं सोने वाली हूँ।
आखिरकार टूथ फेरी आ ही गई, लेकिन पेपा सोई हुई है।
हेलो पेपा, क्या तुम्हारे दांत के बदले में तुम्हें ये सिक्का चाहिए? हम्म, वाह, कितना अच्छा और साफ दांत है। Thank you Peppa, good night.
Peppa, George, उठ जाओ, सुबह हो गई।
हाँ, क्या मैं सोई नहीं थी?
क्या टूथ फेरी आई थी?
नहीं आई।
चलो तकिए के नीचे देखते हैं।
देखो पेपा, टूथ फेरी आई थी और उसने तुम्हारे लिए गोल्ड कॉइन रखा।
हुर्रे! <laughs>
तुम सो गई थी, है ना?
हाँ, शायद मैं थोड़ी देर के लिए सो गई थी, लेकिन अगली बार मैं जगी रहूंगी और टूथ फेरी से जरूर मिलूंगी। <laughs> शॉपिंग।
पेपा और जॉर्ज शॉपिंग के लिए जा रहे हैं। पेपा और जॉर्ज को शॉपिंग पसंद है। जॉर्ज को ट्रॉली में बैठना बहुत पसंद है और पेपा को भी।
डैडी, क्या मैं भी इस ट्रॉली में बैठ सकती हूँ?
ओह, तुम इस ट्रॉली के लिए बहुत ही बड़ी हो,
ओह,
पर तुम शॉपिंग में मदद कर सकती हो।
अरे वाह!
देखो, हमारी लिस्ट में चार चीजें हैं।
टमाटर, नूडल्स, प्याज और फल।
मैं सब ढूंढ लूंगी। <laughs>
<laughs>
इस तरफ। <laughs>
पेपा और जॉर्ज को शॉपिंग बहुत पसंद है।
पेपा, पहले हमें टमाटर लेने हैं।
हम्म, मुझे दिख गए, मुझे दिख गए। ये देखो टमाटर मम्मी।
शाबाश पेपा।
एक, दो, तीन, चार।
अब उन्हें ट्रॉली में डालो।
मुझे टमाटर मिल गए।
शाबाश पेपा, टमाटर। लिस्ट की एक चीज मिल गई है। अब लिस्ट में दूसरी चीज क्या है?
नूडल्स।
नूडल्स।
सही कहा जॉर्ज, लेकिन उसे नूडल्स कहते हैं।
नूडल्स।
नूडल्स पेपा और जॉर्ज का पसंदीदा खाना है।
अब ये नूडल्स कहां पर मिलेंगे?
मुझे दिख गए, इस तरफ नूडल्स। देखो मम्मी, ये रहे नूडल्स।
शाबाश पेपा, अब चलो जल्दी से इन्हें ट्रॉली में डाल दो।
ठीक है मम्मी।
नूडल्स।
जॉर्ज, इसे कहते हैं नूडल्स।
नूडल्स।
<laughs> अब लिस्ट में आगे क्या है पेप्पा?
चिप्स।
चिप्स तो लिस्ट में नहीं है।
हमारे घर में बहुत सारे चिप्स हैं पेप्पा।
जरा याद करो।
मुझे नहीं याद आ रहा डैडी।
क्या तुम्हें याद है जॉर्ज?
डायनासोर।
डायनासोर?
जॉर्ज, यहाँ पर डायनासोर नहीं मिलता बुद्धू। <laughs>
<laughs> नहीं जॉर्ज, लिस्ट पर अगली चीज है प्याज।
प्याज अभी याद आया। मम्मी ये रहे। <laughs>
शाबाश।
एक, दो, तीन, चार। <laughs> प्याज।
शाबाश, अपने लिस्ट की लगभग सारी चीजें मिल गई।
लिस्ट की बस एक ही चीज बची है।
पौधा क्या ये लिस्ट में है?
नहीं नहीं जॉर्ज, लिस्ट पर आखिरी चीज फल है।
ओह,
कोई बात नहीं जॉर्ज, तुम फल चुन सकते हो। फल कहाँ है?
वहाँ पर।
वहाँ सेब हैं, केले हैं, संतरे हैं और एक बहुत बड़ा तरबूज भी।
कौन से फल लें जॉर्ज? सेब,
संतरे,
केले, तरबूज।
इस काउंटर पर सारी चीजों के पैसे चुकते करते हैं।
टमाटर, नूडल्स, प्याज, तरबूज, chocolate cake.
Chocolate cake?
chocolate cake.
Chocolate cake क्या ये लिस्ट में है?
पेपा, क्या तुमने चॉकलेट केक ट्रॉली में रखा?
नहीं मम्मी।
जॉर्ज, क्या तुमने चॉकलेट केक ट्रॉली में रखा?
नहीं।
मैंने भी तो नहीं रखा।
फिर किसने रखा?
अ, मुझे लगा पुडिंग के लिए अच्छा होगा।
डैडी पिग,
<laughs> शरारती डैडी।
सॉरी, लेकिन ये कितना यमी लग रहा है ना?
हम्म, यमी तो लग रहा है। ओ, हम मान लेते हैं कि वो लिस्ट में था।
Chocolate cake.
Hurray!
<laughs>